तो बच्चों, आप लोगों का एक सवाल था मेरे से कि सर Bihar Board का एग्ज़ाम होगा या नहीं, सर Bihar Board का स्कूटनी का फॉर्म मैंने भर दिया है, मैं पास होऊंगा या नहीं, सर मेरा स्कूटनी का रिज़ल्ट नहीं दिख रहा है। तो ब-, और बहुत सारे बच्चों ने स्कूटनी के लिए आवेदन किया और जिन्हें रिज़ल्ट मिला भी तो वो भी फेल ही है, वो उनका भी मार्क्स नहीं बढ़ा है। तो ये एक तरह का मान लो कि बहुत सारे बच्चों ने मेरे को कहा कि सर ये एक टाइप का स्कैम ही है, हम लोग से पैसे ले लिए और एक मार्क्स भी नहीं बढ़ा, जबकि मैंने इतना इतना लिख कर आया, मेरा एक भी मार्क्स नहीं बढ़ा। तो मैं देखो बच्चों ये बात मानता हूँ, ठीक है, आप लोगों का पैसा आप लोगों ने दिया स्कूटनी के लिए आवेदन जो किया, आप लोगों ने पैसे उसके लिए भरे, ठीक है, लेकिन फिर भी आपका रिजल्ट आया तो उसमें नो चेंज, एक नंबर बढ़ रहा है किसी का, वो भी किसी का बढ़ रहा है एक नंबर, बहुत कम बच्चों का ऐसा है कि नंबर बढ़ा है, और ब-, मतलब फिफ्टी सिक्सटी सेवेंटी परसेंट बच्चे ऐसे हैं जिनका नंबर ही नहीं बढ़ा है, और वो बच्चे ऐसे हैं जो लिख कर आए हुए हैं। तो बच्चों एक बात मैं बता देता हूँ आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, और ये दूसरे यूट्यूबर की तरह मैं ये नहीं कहूँगा कि फेक न्यूज़ के लिए मैं इधर व्यूज़ लेने के लिए, मैं जो भी बताता हूँ रियल बेस्ड न्यूज़ बताता हूँ, आपको पूरा प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कि आपका जो एग्ज़ाम है Bihar Board twelfth का स्कूटनी का वो कैंसिल हो गया है और जो ये बच्चे फेल है वो पास हो जाएंगे। पर मैं अब अभी मैं पूरा वीडियो एंड तक देख लो। अभी मैं वैसे इसके लिए मैं बहुत ज़्यादा, मुझे भी गुस्सा है इस बात का कि आप लोगों का पैसा ठगा गया, आप लोगों का मा-, मार्क्स नहीं बढ़ाया गया। तो देखो अब मैं पहले तथ्य के बेस पे बात करता हूँ, ठीक है। अब ये देखो एक आर्टिकल है जो कि, अम, जो कि न्यूज़ में आया, Jharkhand board exam current update, CBSE व आईसीएसई के बाद झारखंड की बोर्ड परीक्षा भी होगी कैंसिल, होगी कैंसिल है, कैंसिल हो गई, ठीक है। झारखंड बोर्ड की जो परीक्षा, परीक्षा होने वाली थी वो टेंथ ट्वेल्थ की, वो भी कैंसिल हो गई, स्कूटनी वगैरह वो भी कैंसिल हो गई, ठीक है। अभी पूरा एक आप एंड तक देख लो, आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि आप लोग बोलोगे कि अभी तक न्यूज़ नहीं आया Bihar Board की तरफ से कि ट्वेल्थ का एग्जाम कैंसिल हो गया स्कूटनी का। तो अरे न्यूज़ आप पहले पूरा वीडियो देख लो, न्यूज़ में बच जाओ। अभी जो बच्चे बहुत परेशान है स्कूटनी में मैं पास करूंगा नहीं करूंगा, पास कर गए हो आप लोग। अब मेरा पूरा वीडियो एंड तक देख लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे CBSE class twelfth exam cancelled but there will be an option to take the exam later. इसमें दिया गया है कि जो सीबीएसई और आईसीएसई भी बोर्ड, सीबीएसई और आईसीएसई ट्वेल्थ का एग्जाम भी कैंसिल कर दिया गया। आप लोगों ने देखा कि मोदी जी आकर लाइव बताया कि सीबीएसई आईसीएसई का जो एग्जाम है वो कैंसिल कर दिया गया, लेकिन जो बच्चे देना चाहते हैं वो आवेदन करके बाद में दे सकते हैं एग्ज़ाम। और अब बात करते हैं यहाँ पर महाराष्ट्र एचएससी, ये भी एग्ज़ाम जो है कैंसिल हो गया है। बहुत सारे एग्ज़ाम इस तरह जो कैंसिल हो गए, मैं आपको बस एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ। UP class twelfth board exam cancelled, UP board की बारहवीं की परीक्षाएं रद्द, एक सौ साल में पहली बार हुआ ऐसा। अब एक सौ साल में यहाँ पर पहली बार हो रहा है। आप जान लो कि अपने बिहार में पिछले साल खुद स्कूटनी का जो था वो बिना परीक्षा के बेसिस पे नंबर दे गया, दे दिया गया, तो यहाँ एक सौ साल पे पहली बार हो रहा है। यहाँ पे तो मेरे पिछले साल ही हुआ था, तो इस बार क्यों नहीं होगा और अब क्यों नहीं, क्या हो होना ही है। अब मैं आपको एक मेन चीज़ दिखा दूँ, सबसे बड़ा, सबसे बड़ा चीज़ आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये आप पढ़ लो, अगर आपको समझ में आता है तो मैं समझा भी देता हूँ। No to offline exam now plea in S C seeks relief for the state board student amidst pandemic. इसमें यह दिया गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ कह दिया है कि ऑफलाइन एग्ज़ाम यानी आप लोगों का कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा, जैसे भी नंबर देना है वो बोर्ड डिसाइड करेगा कैसे नंबर देना है, कैसे पास करना है। आप लोगों का कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा, सुप्रीम कोर्ट कह दिया है। और मैं एक बात बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट के अगेंस्ट कोई नहीं जा सकता है, कोई नहीं जा सकता है सुप्रीम कोर्ट के अगेंस्ट। अगर कोई गया तो फिर उस पर कार्रवाई होगी। तो आपको पहले बता देते, अब सुप्रीम कोर्ट खुद कह चुका है कि ऑफलाइन एग्ज़ाम नहीं होगा, आप लोगों का जो भी एग्ज़ाम होना था स्क्रूटनी का वो नहीं होगा। अभी अब जब सुप्रीम कोर्ट ने खुद कह दिया ये बात, यहाँ देखो पहले तो आईसीएसई सीबीएसई के लिए कहा गया था, अब यहाँ पे देखो स्टेट बोर्ड के लिए भी कह दिया गया है। तो स्टेट बोर्ड में भी बच्चे एग्ज़ाम देते हैं, आईसीएसई और सीबीएसई में भी बच्चे एग्ज़ाम देते हैं। तो आप इतना जान लो कि आपका जो एग्ज़ाम है वो बिल्कुल कैंसिल हो गया है, डरने वाली कोई बात नहीं है। और बहुत सारे बच्चे अभी भी ऐसे हैं जिन्हें उनका ट्वेल्थ का स्क्रूटनी का रिज़ल्ट नहीं मिला। तो आपको करना क्या है, आपको मेरे कमेंट बॉक्स में अपना एप्लीकेशन आईडी और रजिस्ट्रेशन आईडी मुझे मैसेज कर देना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। और या अगर आपसे, अगर आपको मतलब अपना जो स्क्रूटनी का रिज़ल्ट चाहिए तो आप एक काम करो, मेरा एक पिछला वीडियो है, मतलब लेटेस्ट एक वीडियो पीछे आप देखना, चेक करना, वहाँ पे मैंने बताया कि आपको रजिस्ट्रेशन आईडी और एप्लीकेशन आईडी यही दोनों मेरे को चाहिए आपका, और मैं आपका यहाँ पर ऑनलाइन आपको आपका रिजल्ट दिखा दूंगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे अभी तक अपना स्क्रूटनी का रिजल्ट नहीं देखे हैं। तो अपना एप्लीकेशन आईडी और रजिस्ट्रेशन आईडी जल्दी से कमेंट कर दो, और जो भी प्रॉब्लम है, जो भी प्रॉब्लम है किसी भी से भी रिलेटेड टेंथ ट्वेल्थ जो भी बच्चे हैं बिहार बोर्ड के, तुरंत जल्दी से कमेंट कर दो। मैं आपका जो, और बहुत दिन से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था क्योंकि मेरे साथ परेशानी थी, अभी मैंने वीडियो बनाना शुरू कर दिया है, तो अभी जो भी परेशानी होगी मैं अलग-अलग वीडियो बनाकर आपके आंसर दूंगा। तो चलो अब मैं बात, और ये बात क्लियर है कि आपका एग्ज़ाम जो है वो कैंसिल हो गई है, डरने वाली कोई बात नहीं है। तो चलो थैंक यू. और हाँ, कमेंट कर देना अगर कोई परेशानी है तो, और अगर आपको अपना स्क्रूटनी का रिजल्ट देखना है तो अपना एप्लीकेशन आईडी और रजिस्ट्रेशन आईडी मैसेज कर देना। चलो कमेंट कर देना, बाय।